व्यक्ति अलग अलग प्रकार से द्वेष करता है, ईर्ष्या करता है, क्योंकि यह उसकी प्रकृति का हिस्सा है। उसमें ही तेजो द्वेष करके एक मानवीय जीवन का भाव है। कोई इंसान तेजस्वी है, प्रभावी है, अपने क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है, आत्मविश्वास और आत्मश्रद्धा से सफर है, तो बिना कारण ही उसका द्वेष होता है। उसने किसी का कुछ बुरा नहीं किया होता है, फिर भी उसका द्वेष होता है और उसकी ईर्ष्या होती है। तो आप जब प्रगति के पंथ पे होंगे, आप आत्मविश्वास और आत्मश्रद्धा से जियोगे, तो आपका भी तेजो द्वेष होगा, परंतु उससे आपको विचलित नहीं होना है। जो लोग आपकी आलोचना करते हैं, आपकी टीका करते हैं, आपका विरोध करते हैं, आपको परास्त करने के लिए षड्यंत्र करते हैं, अगर आप डिगे नहीं और आप टिके रहे तो यही लोग एक दिन आपके प्रशंसक बन जाएंगे, आपका स्वीकार कर लेंगे। तो तेजो द्वेष कोई कर रहा है तो समझो आप प्रगति कर रहे हो, आप तरक्की कर रहे हो, तो उसको गलत मत लो और उसको अपनी प्रगति का ही एक सोपान, एक स्टेप के तरीके से लो, क्योंकि तेजो द्वेष उन्हीं लोगों का होता है जो तेजस्वी होते हैं।